आज हम लोग discuss करने जा रहा है लूप इन जावा ठीक है तो एक्चुली जो लूप बाड़ है ठीक है अभी जावा में नहीं जाए लूप बड़ है इसका means होता है लूप बाड़ करना रिपीटिटिशन ठीक है और मैंने लूप बाड़ का मीनिंग क्या है इसका रिपीटिशन ठीक है अभी हम लूप पर बाद में आते हैं पहले हम डिसकस करने जा रहे हैं क्यों पड़ी कि सब्सक्राइब करना सबको आता है मैं इसको रन किया इसने हलो प्रिंट कर दिया ठीक है और सब्सक्राइब करना चाहता हूं तो भाई आप बोलेंगे कि क्या करना है इसको दो बार लख देंगे इसको मैंने कंट्रोल सीखिया क्यों आप अब आपको टास्क दिया रण करेंगे अगयन एक टास्क दिया कि इसको तीन वार लिख देंगे फूर टाइम प्रिंट करना है तो इसको मैंने रन किया फूर टाइम प्रिंट हो जाएगा ठीक है यदि मानके चलो मैंने बोला कि इसको तस टाम प्रिंट करना तो इसको अब दस बार ना कॉपी पेस्ट कर देंगे ठीक है उसको 10 बार कॉपी पेट कर'MM ठीक है और इसको प्रिंट करेंगे तो दस बार भी प्रिंट हो जाएगा ठीक है अब i wait आपको प्रिंट करके नहीं दिखा रहा हूं देखो सिंपल सी वात हैं ऐसे प्रेस्ट कर देंगा अभी तो मैंने कितने टाइम किया है चलो कर रही दे रहा हूं कि दो ती चार पांच छे साथ हाट करें तो दस वारा आप इसको कर देंगे ठीक है और यदि मैंने आपको बोला इसको हंड्रेड टाइम्स करना है बन थाउजेंट टाइम्स प्रिंट करना है तो क्या है सेम प्रोसीजर करेंगे क्या अच्छा लगेगा अब बन थाउजेंट वाल लिख रहे हैं हंड्रेड वाल लिख रहे हैं ठीक है तो यह तो आपकी मेहनत हुई ना ठीक है तो हमाई प्रोग्रामिंग करने का मतलब ही क्या कुप ठीक है तो और तास को आसान बनाना ठीक है तो इसका मतलब ही क्या हुआ यदि मैंने बोला कि यदि हंड्रेट टाइम स्प्रिंट लिए से करने कि को कॉई मतलब ही नहीं कि ए यदि आपको किसी चीज को बारवारчто सेम चीज को सेम चीज को रिपीट कर रहे हैं चीज को कि according भर बार चीज करना होना तो जावा में हम लूप का यूजhonka करते हैं तुक Ł Lena और लूप इज बेसिकली यूज़ फॉर रिपीटेशन रिपीटेशन और एनी स्टेटमेंट को रिपीट करने के लिए या कोई स्टेटमेंट के ब्लॉप को मतलब बहुत सारे स्टेटमेंट या इंस्ट्रक्शन को रिपीट करने के लिए हम लूप का यूज़ करते हैं ठीक इसको हम start part भी भोलता है ठीक है start part तो अब आपको दिखा देरा है बस सिंपल अभी जान लो फर वाद मैं example देखेंगे हैर भी इनिसलाइज लूब वेरियेबल वाइस सम्वेल्यू यहां पर हम क्या है कि लूब को start करते हैं कैसे करते हैं किसी यह करते हैं कि इसके देखता है तके अंदर और एक होता है तो इन्क्रिमेंट करता है यह तो आफ प्रिक्रिमेंट जाबा में हम देखें Жाबा में हम देखें तो बैसिकली टीन टाइक के लूप अफैल्स है और आपको होता है तो हम लोग discuss करने जा रहा है वाइल्डूप को कॉट्ह?. ए इसको बाद में discuss करेंगे पहले लूप को डिसक UT है। नियुक का ट्र थेक्ट है यहां वाइल कीर्ड लगते हैं वाइल की वर ठीके और फिर जैसे हमने इस पारण नहीं अपर लगाते हैं जैसे फ्क्वर घंडुट कैंदर टेस्ट कंडीसर रखते थे पिर यह दोनों से इस चीज तो यहां टेस्ट कंडिशन यहां विदि होगती है ॹ॒क के अंदर एंटर करतें यहां पर यहां पर जाके और यह लूप के अंदर statement है ठीक है और देखो फिर मैंने आपको बताया है लूप के तीन पार्ट होते हैं एक होता है आपका initializes है यह बताया था है तो यहाँ पर हम करते क्या है यहाँ पर कोई initialization value रखते ठीक है इसके साथ मैं आपको example बता दे रहा हूं ठीक है यहाँ पर देखो मैंने कि एक वाइल कीवर्ड लिखा और यहां पर मैने एक पार्ट लेखा ठीक है यहां पर मैने किया क्या आईकल करते मटा है data type है और मैंने क्या किया आई equal to one कर दिया ठीक है तो कि Valli one हो जाएगी नहीं पर फिर लूप का देखऊंब दूसरा पार्ट होता है टेस्ट कंडिशन के मिस्यक्रस के अचचेष कंडिशा तो यह किया करता है यदि कि यह टेस्ट कंडिशन ट्रू या जी कल लाजिकलि मानफ बता ती ज्रू आपको लाजिकल referee इस टाइप से तो यदि क्रिट सिर्सरीत कंडिशन ट्रू है कि तब टेस्ट कंडीशन टेस्ट कंडीशन में हम टेस्ट कंडीशन रखते हैं यदि टेस्ट कंडीशन ट्रू ही तब ही नहीं हम लूब बाडी के अंदर एंटर करते हैं तो मेरा यहां पर टास्क क्या है मैं आपको बता दे रहा हूं जिस आपको किलियर हो जाएगा मैं टैन टाइम हेलो प्रिंट करना चाहता हूँ लूप के ठीक है सब्रेंट के टैंड टैमस व हलो कि यूजी मिलू है कि तो अम हेलो प्रिंट करना चाहते हैं के हापर्ट कार ड़ी है कि जो हमारा यदि एक से लेकर दस तक है तो ना यह वाला पारट एकजिकूट होगा मतलब क्या है हम टेस्ट कंडीसर के अंदर जाएंगे तो मैंने यहाँ पर देखो हो माइंड से बनाते हैं तो हमने बना कर रख दी कि आइज लेस दैन और एकवल टू टैन यदि यदि टैन से लेस थिकैं आई कि वेल्य यदि टैन से लेस है और टैन के एकवल है आई लेस देन और एक्वल टू टैन ठीक है फिर से बताते हूं यदि आई की वेल्यू टैन से छोटी और कम है ठीक है तब तक यह टेस्ट कंडीशन ट्रू होती जाएगी हमने लॉजिकली जैसे इप में कंडीशन बनाते जाना एसे वाइल के अंदर कंडीशन बनाई ठीक है तो हम इसके अंदर अट हो गया ठीक है थे शेक्षं साथ यहां उर्ट इक्रीमेंट पर क्या हुता है अब मैंने यहां पर क्या किया है देखो भाई हमारा पार्ट है इनिसलाइजिए सन्हें कर दिया ठीक है अब बचा इनक्रिमेंट वाला पार्ट है इनक्रिमेंट कर रहे हैं तो यह क्या करता है कि हमने लूब लूब के अंदर एंटर भी हो गए वन टाइम ना हलो प्रिंट भी हो जाएगा है ठीक है फिर हम नीचे आ गए तो नीचे आ गए तो हमारी यह ड्यूटी बनती है कि हम आई की वैल्यू को बढ़ाएं तो हमने क्या कर दिया आई प्लस प्लस यह एक्वेलेंट होता है आई इस क्या है और कुए चीज आती है तो ही करते की हो लिस तो और हम जैसे यहां पर आई यहां से हम फिर से यहां पर पहुंचे गाए स्टार्टिंग में अब आई की वेल्लू हो जाएगी तू फिर चेक करेंगे क्या टू टैन से लैसे या इक्कुल है तो भाई टू है ना टैन से छोटा है तो फिर से हम लूप के अंदर आ जाएंगे और एक बार हेलो प्रिंट हो जाएग फिर लूप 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 हो जाती है तो टेस्ट कंडिशन आके ब्रेक हो जाती है हम लूप के बाहर आ जाते हैं ठीक है यह चीज के लिए है कि आपको प्रैक्टिकली और एक बार और समझा दे रहे हैं प्लकुर एक्जम्पल के सांत और किलियर हो जाए ठीक है इसके तीन पार्ट होते हैं ठीक है टेस्ट कंडिशन और इंक्रीमेंट और डीक्रीमेंट ठीक है अब मैं यह प्रोग्राम आपको रण करके दिखा दे रहे हूं जिससे आपको चीजें और किलियर हो जाएंगी सब्सक्राइब पर क्यों ब्रेक होगी वह तो 11 पर होगी साक्षी मिसरा ने एक क्वेश्चन पूछा है ठीक है यह ऑपरेटर का मतलब क्या होता है ठीक है देखो यह दो ऑपरेटर का कॉम्बिनिशन है लैस देन और कॉल टू ठीक है तो दोनों में से यह एक कंडिशन protective Mr.Loop चलती है लैस दैन और एक वर कॉल टू है ठीक है लैस दैन और एक कॉल टू है ठीक है तो यह तो ऐक वैलू लैस हो फो या एक पॉल हो तब तक चलेगा ठीक है तो अच्छा से एक बात बतताईए जो 10 है इधर मैंने के चलो 10 आ गया 10 तो 10 जो यह लेप्ट में 10 है आई वाला 10 है लेप्ट में 10 वो इस 10 के एक्वाल है की नहीं है एक्वाल है तो ट्रू होगी तो ठीक है अब मैं इसको रण करके दिखा दे रहा हूं है इसको मैं क्लियर कर दे रहा है बढ़ एक दो रंब तो मैंने क्या है सेम लॉजिक को कटकाव पेश्ट कर दिया और जब का पबलिक इस्टेटिक वाइट महें सचेसिटन तो मैंने यहां पर क्या कीए इंटीजर लिया आई कोल टू टेन यौ लगादि कंडिशन लगा दी स्ट्म को जाला दो ट्हिक है इस आपका का इनिस लाइज इसन वाला पार्ट है तो पैन केलिए तो पैन केलिए निकरता है यह आपका टेस्ट ठीक है यह आपका इनिक्रीमेंट सेक्षिन अब मैं इसको रन किया तो यह 10 टाइमस अलो प्रिंट कर देखो वन तू थ्री फॉर फाइब सेविन एट नाइन टैन टैमस अलो प्रिंट हो गया यह सर्थ अच्छा इसमें किसी कोई डाउट है नो सर्थ इतने सब के सब इसक्रास अटेंट कर रहा है कि अधियर आपको एक लूप आपने समझ लिया तो बांगी दो लूप आपको समझ में आ जाएंगे कोई डिफरेंस नहीं ज्यादा लिटल डिफरेंस नहीं पर एक बार और क्लियर कर दे रहा हूं जिससे लोग नए हैं हम क्या करते हैं लूप के तीन पार्ट होता है कि स्टार्ट होता है तो हम लूप की अरिफ स्टार्ट करते होगी हमसे रखते हैं कि हमारी जाके लूब होगी तो हमारी जाकर ना से लेकर टैन तक चलेगा वन टू थ्री फूर एक बार सग्या कुछ चींज करके बताईए ना बल्कुल बता रहों ना एट नाइन ठीक है अब इसको थोड़ा सा बता दें ठीक है तो मतलब क्या है कि हमार जो आई है ना बार-बार रिपीट होगा आई बार-बार ठीक है मतलब जो वाइल के अंदर जो चीज है ना रिपीट होती है तो हमना आई को प्लस-प्लस कर देंगी आई इसकोल टू आई प्लस बन तो पहले देखो पहले हमारा जो आई एककोल टू बन था फिर यहां पर आके हो जाएगा टू पर थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे ठीक है और यहां पर आई पर 11 चेक करता है आई वाला आई वाला एक पल टू टैन है की नहीं है तो बहुत बताओ जो 11 है क्या टैन जो 11 है जो एक लेवन है क्या चोटी है ऑलट यहां पर लूप होWestad prom जाता है तब के बाहरा जाते हैं अब कई बाहरा जाते Mission पूछा है कि एक बार लूप की मनलब की वैलीव च챈 अ पर आंब डब टृच्छा इसना पूछAh क्या करया है और जिसने जो अब पूछा हम वह वैलीव रिख है Almost कि बताईए कि जल्दी बताईए कि अरे आप बताऊ ना ठीक है अब एक मान मान के चलो ऐसा नहीं कि हमको 10 टाइस प्रेंट करना है तो हम 10 ही रखेंगे ठीक है चलो कुछ भी अब मैं लेकर दे रहा हूं ठीक है 11 से कुछ भी रख सकते हैं तो मैंने इसको किया 11 ठीक है अब मैं यहां पर क्या करूंगा लेस्ट टू करूंगा 20 ठीक है मतलब 11 से 20 तक चला रहा हूं ठीक है लेस्ट टूंटी अब फिर भी लूप चलेगा टैनी टाइम्स चलेगा देखना यह साथ में लिखा गया इसको एक बार कर देना ठीक है अब यह देखे रहा है लूप ना हमारा टैनी टाइम्स चला देखा दे रहा हूं मैं वान टू थिरी तो फाइब शिक्स टैवन एट एक में नाइन अबरे टैन ठीक है तो यह ना अपने लॉजिक लगाने पर डिपहन करता है ठीक है लूप का फंडमेंटल तो यह है कि इसमें हम कुछ इस्टार्ट वैल्लू रखते और उसको इंक्रिमेंट करते तो यह चलेगा बट यह है कि भाई यहां पर यदि एकोर्डिंग कंडिशन नहीं मिली तो हमको लूप के अंडर इंटर नहीं करते अब मैंने मान के चलू ऊपर ले लिए 11 ठीक है और यहां कोई मैं कोई फाल्स कंडिशन दख रहा हूं फाल्स कंडिशन मतलब क्या है क्या रख रहे हैं एफ आई लेस देन और एक्वल टू अब मान के चलू रख दिये तैन रख दिया तो कंडिशन यहीं फाल्स हो जाएगी हमारी लूप के अंदर इंटर ही नहीं हुए जो ग्यारा है वह नहीं चैन से छोटा है और नहीं के एक वाले मैं इसको रन करूंगा हम लूप के अंदर गाए नहीं हुआ देख लूप के अंदर गाए ही नहीं है कुछ प्रेंटर नहीं हुए कि लियर है मैं यह सर्वाइल लूप सबको समझ में आया यह प्रेंगर लूप